तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? आशा करता हूँ बढ़िया होंगे। दोस्तों, किस किस को प्यार करूँ और फिरंगी जैसी फिल्मों के जरिए बड़े पर्दे पर अपनी किस्मत आजमा चुके stand up comedian Kapil Sharma की नई फिल्म Zwigato जल्द ही सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली है। नंदिता दास के निर्देशन में बनी इस फिल्म में kapil sharma डिलीवरी बॉय का किरदार निभा रहे हैं। फिल्म के बुधवार को मुंबई में हुए ट्रेलर लॉन्च पर इस किरदार के बारे में बातचीत करते हुए kapil sharma ने खुलासा किया कि वह कोक कंपनी में डिलीवरी बॉय का काम कर चुके हैं और उस समय का अनुभव उन्हें इस किरदार को निभाने में काफ़ी काम आया। कोविड महामारी के दौरान कई लोगों की नौकरियां चली गईं। जीविकोपार्जन के लिए जिसको जो काम मिला वह काम कर लिया। फिल्म Zwigato में ऐसे ही एक किरदार मानस की कहानी है जिसे kapil sharma निभा रहे हैं। मानस किसी कंपनी में मैनेजर का काम करता है और नौकरी छूटने के बाद डिलीवरी बॉय बन जाता है। kapil sharma कहते हैं, यह एक ऐसा किरदार है जिससे आम लोगों का रिश्ता सीधे बनता है। मेरी छवि भले एक हास्य कलाकार की है, लेकिन मैं टीवी पर अगर 2 घंटे कॉमेडी कर रहा हूँ तो इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं कि मैं पूरे दिन ही कॉमेडी करता रहता हूँ। हर इंसान के अंदर कई तरह के इमोशन होते हैं। कॉमेडी के अलावा अब लोगों को मेरा दूसरा रूप देखने को मिलने वाला है। निर्देशक के रूप में नंदिता दास की Zwigato तीसरी फिल्म है। इससे पहले वह फिराक और मंटो जैसी फिल्मों का निर्देशन कर चुकी हैं। Zwigato को पहले वह 20 मिनट की शॉर्ट फिल्म बनाने वाली थी, लेकिन फिल्म के निर्माता समीर नायर के सुझाव पर इसे उन्होंने फिल्म का रूप दिया। नंदिता दास कहती हैं, पहले फिल्म की कहानी एक दिन की थी और अब इसकी कहानी 4 दिन की हो गई है। आजकल सिनेमाघर में आम आदमी की कहानी बहुत कम दिखाई जाती है। इस फिल्म को बनाने का ख्याल मुझे कोविड के दौरान ही आया था। इस फिल्म में एक आम आदमी के संघर्ष और उसके सपने की कहानी है। फिल्म में kapil sharma को लिए जाने के सवाल पर नंदिता दास कहती हैं, अगर Zwigato के लिए शाहरुख खान भी काम करने के लिए तैयार होते तो भी उनके साथ मैं फिल्म नहीं बना सकती थी। इस फिल्म के लिए मुझे एक ऐसे चेहरे की ज़रूरत थी जो आम इंसान लगे। kapil sharma का व्यक्तित्व ऐसा है कि वह हर किरदार में फिट आ जाते हैं। नंदिता दास कई फिल्मों में एक्टिंग कर चुकी हैं। उनसे जब यह पूछा गया कि अब वह निर्देशन में बनी फिल्मों में खुद काम क्यों नहीं करती हैं, नंदिता दास ने कहा, जब आप निर्देशक के तौर पर काम कर रहे होते हैं तो आप ध्यान कई जगह बटा रहता है, इसलिए खुद की फिल्मों में अभिनय नहीं करती। लेकिन मेरे पास एक विषय है, उसे बनाऊंगी तो उसमें ज़रूर अभिनय करूंगी। किस किस को प्यार करूंगा, फिरंगी जैसी फिल्मों में काम कर चुके kapil sharma ने जब यह पूछा गया कि वह फिल्में बहुत कम बहुत कम काम करते हैं। तो kapil sharma ने कहा, मैंने फिल्मों के लिए कभी भी कोई योजना नहीं बनाई। किस किस को प्यार करूं की कहानी मेरे मित्र धीरज सरना ने लिखी थी, इसलिए मैंने वह फिल्म कर ली। इसी तरह से फिरंगी को मेरे मित्र राजीव ढींगरा ने निर्देशित किया। उस फिल्म में न सिर्फ मैंने एक्टिंग की बल्कि फिल्म को प्रोड्यूस भी खुद किया। मैंने कभी कारोबारी लिहाज से फिल्में नहीं की। कहानी और किरदार मुझे अच्छा लगता है तो मैं कर लेता हूँ। दोस्तों बता दें कि ये फिल्म आपको इसी महीने यानी 17 मार्च को सिनेमा घरों में रिलीज होते हुए दिखाई देगी। तो दोस्तों क्या आप इस मूवी को देखने के लिए एक्साइटेड हैं? अगर हाँ तो कमेंट में यस करके लिखें, अगर नहीं है तो कमेंट में नो करके लिखें। हम फिर से हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हम ऐसे ही नई वीडियो आपके लिए लेके आते रहते हैं। हम फिर से हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।